हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किसी किसी को गूगल पे में प्रॉब्लम आती है जब भी वो किसी को पेमेंट सेंड करते हैं, सेंड करने लगते हैं तो उनको एक ऐसा एरर आता है, please exit any app that might the drawing over the screen, please try again. इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, यही सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और ये घंटे के निशान को भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। पहले मैं आपको बताऊंगा कि ये आपको प्रॉब्लम आती क्यों है, ये इसका रीज़न क्या है। होता क्या है कि हमने जो हमारे फ़ोन में इंस्टॉल ऐप हैं वो तो चलो ठीक हैं, लेकिन जो भी हम प्ले स्टोर से कोई ऐप इंस्टॉल करते हैं, जैसे ये मैंने ऐप लॉक इंस्टॉल किया है, अभी अभी ऐप लॉक इंस्टॉल किया है, तो हम यहाँ पर एग्री एंड स्टार्ट पर क्लिक करेंगे और जैसे ही मैं इसमें से किसी ऐप को लॉक लगाऊंगा, ये देखिए, ये मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। इस तरह के कई और भी ऐप होते हैं जो परमिशन मांगते हैं। ये मैं आपको अभी परमिशन भी दिखाता हूँ कैसी परमिशन। ये देखिए, परमिट पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे, ये ऐप लॉक की परमिशन को हमको ओके करना होगा। ये यहाँ पे नॉट अलाउड लिखा हुआ आ रहा है अभी, और जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा, ये परमिट यूसेज एक्सेस, इस पर ओके पे क्लिक करके इसको परमिशन देनी होगी। ये गूगल पे में प्रॉब्लम आ जाती है। इस तरह के कई और भी ऐप होते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करेंगे। ये मैं आपको वीवो के मोबाइल में दिखा रहा हूँ, मैं इसके बाद आपको एम आई मोबाइल में भी दिखाऊंगा। ये सभी मोबाइल में एक ही सेटिंग होती है, अलग-अलग सेटिंग होती है, लेकिन नाम मैं आपको दिखा देता हूँ। ये वीवो का मोबाइल है, इसमें आप सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और ये इसको थोड़ा सा पेज को ऊपर कीजिए और ये नीचे आएगा मोर सिक्योरिटी सेटिंग, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। और ऐप्स विद यूजर एक्सेस, ये हर मोबाइल में ऑप्शन होता है, आप अपने मोबाइल में ढूंढ लेना। ऐप्स विद यूजर एक्सेस, इस पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पे जो आपके फ़ोन में पहले से इंस्टॉल ऐप हैं, अगर उनकी परमिशन अलाउड है तो उनको अलाउड ही रहने दीजिए, और जो आपने इंस्टॉल किया है उनकी परमिशन एक बार बंद कर दीजिए। जैसे जो मैं ऐप लॉक की परमिशन बंद कर रहा हूँ, और इसके बाद ये शेयर इट की परमिशन भी ये एक बार बंद कर दीजिए।
और यहाँ पे एक और ऑप्शन है, ये आप यहाँ से बैक हो जाइए। ये देखिए, ये ऊपर एक और ऑप्शन है परमिशन मैनेजमेंट का, इस पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पे मॉडिफाई सिस्टम सेटिंग पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे भी देखिए कौन से को आपने परमिशन अलाउड कर रखी है। शेयर इट, इसकी परमिशन को एक बार बंद कर दीजिए। ये मैंने देखा था, एक बार परमिशन बंद करने के बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, चाहे उसके बाद आप ये परमिशन चाहे ऑन भी कर सकते हैं बाद में। ये मैंने अभी परमिशन इसकी बंद कर दीजिए। और अब मैं आपको एम आई के मोबाइल में बताऊंगा कि उसमें आपको ये सेटिंग कहाँ पे मिलेगी। ये मोबाइल की सेटिंग पे क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पे लिखा हुआ है एडिशनल सेटिंग, उस पर क्लिक कीजिए और ये एडिशनल सेटिंग पे क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पे प्राइवेसी के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। और ये देखिए, ये आ गया ऐप्स विद यूजेज एक्सेस, इस पे क्लिक कर दीजिए। और जो भी आपके फ़ोन में पहले से ही ऐप, ऐप इंस्टॉल है उनकी परमिशन आप ऑन ही रहने दीजिए, और जो आपने इंस्टॉल किया था उसकी परमिशन अगर आपने ऑन की है तो उसको ऑफ़ कर दीजिए। ये देखिए, यहाँ पे मैंने शेयर इट को एक बार करके देखा था तो मेरे को गूगल पे में प्रॉब्लम आ गई थी। मैंने शेयर इट को यहाँ से ऑफ़ कर दिया है। आप भी ये देखिए, मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ, और अगर आपके मोबाइल में ये ऑन है तो इसको ऑफ़ कर दीजिए, परमिट यूसेज एक्सेस। आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने के बाद चाहे तो आप इसको फिर, फिर से ऑन भी कर सकते हैं। यहाँ पे इसकी परमिशन ये देखिए, मेरे जो ऐप मोबाइल में इंस्टॉल थे पहले से ही इंस्टॉल आते हैं डिफ़ॉल्ट, उनकी तो ऑन ही है परमिशन, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और जो आपने इंस्टॉल किया है ऐप बाद में, उसकी परमिशन अगर आपने ऑन की है तो उसको एक बार ऑफ़ कर दीजिए और फिर अपने गूगल पे को, गूगल पे में आप किसी को पेमेंट करके देखिए, आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। मैं अभी आपको एक गूगल पे में भी दिखा देता हूँ क्या करना है। ये सब करने के बाद आप एक बार अपने फ़ोन को रिबूट कर लीजिए या ऑफ़ करके फिर दोबारा से स्टार्ट कर लीजिए। इसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और ये मैं आपको गूगल पे में दिखा देता हूँ कि आपको क्या करना होता है।
और अगर आप गूगल पे में किसी एक बंदे को पेमेंट कर रहे हैं, बार बार वही कोशिश कर रहे हैं और आपको वो एरर आ रहा है, तो आप उस बंदे को चेंज कर लीजिए, किसी और बंदे को पेमेंट करके देखिए। पेमेंट ना कीजिए, मतलब ऐसा ही कर कर देखिए, ये पेमेंट का ऑप्शन खोल कर देखिए और यहाँ पे पेमेंट डाल के देखिए, इससे भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। और ये देखिए, मेरे को अब प्रॉब्लम नहीं आ रही। इस तरह से आप भी अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।